Hello friend, welcome to my channel. आज हम वीडियो पर टॉपिसोल तीन परसेंट लोशन के बारे में बात करते हैं, लेकिन इससे पहले एक बार आपको याद दिलाऊं, अगर आप चैनल पर नए हैं और चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ ज़रूर सब्सक्राइब करें। साथ ही बेल आइकन को भी प्रेस करें ताकि आने वाली वीडियो की जानकारी आप तक पहुँच सके। साथ ही जानकारी के लिए प्लीज़ वीडियो को अंत तक ज़रूर देखें। तो आइए हम टॉपिसोल तीन परसेंट लोशन के बारे में बात करते हैं। यह इसका उपयोग मुख्य रूप से एक्जिमा और सोरायसिस जैसी त्वचा की स्थितियों के लिए किया जाता है। इन स्थितियों की विशेषता सूजन, खुजली, फटी और दरदरी, खुरदुरी त्वचा के पैच या सफ़ेद पपड़ी से ढके लाल धब्बे हैं। इस लोशन का इस्तेमाल आपके डॉक्टर के बताए अनुसार ही किया जाना चाहिए और यह केवल बाहरी इस्तेमाल के लिए है। लोशन लगाने से पहले हाथ धोना न भूलें। प्रभावित क्षेत्र को कवर करने के लिए पर्याप्त मात्रा में लोशन लगाएँ। अपने डॉक्टर के सलाह किए बिना लोशन का इस्तेमाल बंद न करें और अपनी स्थिति को प्रभावी ढंग से प्रबंधित करने के लिए स्नान के दौरान हल्के साबुन का उपयोग करने और अपनी त्वचा पर कठोर उत्पादों से बचने की सलाह दी जाती है और संक्रमण को रोकने के लिए प्रभावित क्षेत्र को खरोंचना या छूना मत न करें। कभी कभी Topisal three percent lotion के कुछ साइड इफ़ेक्ट हो सकते हैं, जैसे त्वचा का छिलना, त्वचा का पतला होना या जलन या खुजली का अनुभव हो सकता है। इन साइड इफ़ेक्ट में यदि त्वचा छिल रही है तो नियमित रूप से सौम्य मॉइस्चराइज़र लगाकर अपनी त्वचा को नमी युक्त रख सकते हैं। और त्वचा को पतला होने से रोकने के लिए Topisal three percent lotion का उपयोग निर्धारित अवधि तक ही करें और बहुत अधिक मात्रा में न करें। साथ ही अपनी स्थिति को देखते हुए डॉक्टर से परामर्श भी करें। यदि कोई साइड इफ़ेक्ट बना रहता है और जल्द ही समाप्त नहीं होता है तो डॉक्टर से परामर्श ज़रूर करें। Topisal three percent lotion में दो सक्रिय तत्व होते हैं, क्लोबेटासोल और सैलिसिलिक एसिड। क्लोबेटासोल यह एक कार्टिकोस्टेरॉयड है जो त्वचा की लालिमा, सूजन और खुजली के लिए जिम्मेदार कुछ रासायनिक दूतों के उत्पादन को अवरुद्ध करके काम करता है। क्लोबेटासोल रासायनिक संदेशवाहकों पर कार्य करके एक्जिमा और सोरायसिस से जुड़े लक्षणों को कम करता है। और सैलिसिलिक एसिड त्वचा को एक्सफोलिएट करने और सोरायसिस में आमतौर पर देखी जाने वाली पपड़ी को हटाने में सहायता करता है। यह त्वचा की ऊपरी परत को नरम बनाता है और मृत त्वचा कोशिकाओं को हटाता है। इन दोनों का संयोजन सूजन को कम करने, खुजली से राहत दिलाने और स्वस्थ त्वचा के नवीनीकरण को बढ़ावा देने में मदद करता है। ये तत्व एक्जिमा और सोरायसिस के लक्षणों से राहत प्रदान करने के लिए तालमेल से काम करते हैं और बिना किसी नुकसान और जलन के। यदि किसी गंभीर एलर्जी या फिर कोई गर्भवती महिला है या स्तनपान करा रही हैं या फिर किसी कोई गंभीर बीमारियाँ हैं तो इस दवा का इस्तेमाल करने से पहले डॉक्टर की सलाह ज़रूर ले लें। और इस बात का भी ध्यान रखें कि बच्चे और बुज़ुर्ग मरीज Topisal three percent lotion के साइड इफ़ेक्ट के प्रति ज़्यादा संवेदनशील हो सकते हैं। तो फ्रेंड, इस तरह से Topisal three percent lotion का उपयोग एक्जिमा यानी त्वचा पर सूजन, खुजली, दरारें और खुरदरे धब्बे होते हैं, उसके लिए इस्तेमाल किया जाता है। साथ ही सोराइसिस, सफ़ेद पपड़ी से ढके हुए लाल धब्बे होते हैं। ऐसी स्थितियों के इलाज के लिए Topisal three percent lotion का उपयोग किया जाता है। इस लोशन को ठंडी और सूखी जगह पर रखें। लोशन को सीधे सूर्य की रोशनी, प्रकाश और नमी से बचा कर रखें। साथ ही बच्चों की पहुंच से भी दूर रखें।